कि अब बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिस रवांटेज यूट्यूब चैनल पर फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि बैंकिंग के एक्जैम्स इससे में चल रहे हैं और एससे के एक्जैम्स भी इसके बाद होंगे तो इस सभी को देखते हुए मैंने एक यह सीरीस पीओ, क्लर, कसस्सी और एनिधर एग्जैम्स वर्स और हाईदी यूसफिल तो इन वर्स को हम डिसक्स करेंगे और अनकैदमी पर यदि आप मेरी live classes जोइन करना चाहते हैं तो यह है मिरा डैफल कूर अनकैदमी पर भी आप मेरी live classes देख सकते हैं देखिए यह words जो हैं मैं previous classes में already discuss कर चुका हूँ तो यहां से series का next part मैं लूंगा और देखिए highly useful यह words हैं तो यहां तक मैंने last time किया था तो अब मैं यहां से आपको बता हुआ ठीक है तो इसके पहले के जो words हैं जो अभी मैंने आपको बताए थे यह previous इस जो classes मिलेंगी मेरी video classes उनमें यह सारे words आपको उनका इनका explanation आपको मिल जाएगा तो इन वीडियो classes को आप देख सकते हैं यहां से हम next word से start करेंगे देखे एक यह बहुत ही important word है बहुत कॉमल यह पूछा जाता है competitive exams में plausible plausible का क्या मतलब है of an argument or statement seeming reasonable और पॉबेबिल मतलब एक ऐसा argument या एक ऐसा statement जो जो reasonable लग रहा है जो पॉबेबिल लग रहा है लेकिन हो सकता है वो वैसा ना हो लेकिन बाहर से देखने पर रीजनेबिल लग रहा है जिस्टीफाइट लग रहा है अब प्लॉजिबिल एक्स्प्रेशन मतलब जो सही लग रहा है और इसके जो सुनोनेबिल क्रेडिबिल बिलीबेबिल फीजबिल देखे यह यह काफी अच्छा वर्ड है एक फीजबिल्टी टेस्ट भी होता है जिसमें हम किसी चीज़ की प्रेक्टिकलिटी को देखते हैं किसको प्रेक्टिकलि किया जा सकता है कि नहीं वह होता है फीजबिल्टी टेस्ट को जैंट का मतलब भी कन्विंसिंग होता है ठीक है तो यह का हाई-frequency वर्ड है और रीडिंग कॉंप्रेंशन में इसको आप देखेंगे एक लोजटेस्ट में सको आप देखेंगे इसको हम बोलेंगे देखें यह भी एक हाई-frequency वर्ड है गलीबिल्टी गलीबल गलीबल हम उसको बोलते हैं जिसको आसानी से इंफ्लूएंस किया जा सकता है तो गलीबिल्टी का मतलब है कि आपका आपके अंदर का जो सीधापन है नाइवनेस है देखें यहां पर आप द एक होता है क्रेडूलस ठीक है क्रेडूलवस सब्सक्रेडू आसी किसी की बात पर साहे ड़्लीबिल्टी चालाओ की या चतुराई तो को स것ने का एस्टेूट मेडें को मैं इसको हम कुलते हैं और इसको हम सलाओ भी स्टी कि हो तersonलों मिओन स्साती हो तो यह सारे नाउंस हैं मैं ले रहा हूं रेज कुट देखे ये के एक नएया वर्ड है रेज कुट कम रेज का मतलब होता है गुस्सा कुट का मतलब छोड़ना तो गुस्से बें out of frustration किसी वर्ड को छोड़ किसी चीज को छोड़ देना सब आप वीडियो गेम देख रहे हैं और आपसे वह ठंक से हो नहीं पा रहा है यह आप कोई गेम खिल लें जिसमें अब जीत नहीं पा रहा है तो out of frustration you tend to leave that game तो इसको हम बोते हैं रेज क्विट ठीक है इसका पास्टेंस भी रेज क्विट होगा क्योंकि कुछ का पास्टेंस कुछ ही होता है तो यहां पर इसको रोग के आप यह सारे सेंटेंसे पर सकते हैं I tried to play it two different times and wound up rage quitting both times मतलब मैंने wind up कर दिया rage quit करके मैंने wind up कर दिया दोनों टाइम तो यह है सका मतलब everyone who is ever played a video game or had to deal with an uncooperative zipper knows the feeling you you get angry and a wind and an activity because it frustrated the bejesus out of you देखे यहां पर एक यह फ्रेज आया है bejesus out of you मतलब काफी ज्यादा फ्रेस्टेट आप हो जाते हैं bejesus out of you मतलब यह emphasis के लिए यूज होता है और जब आप किसी चीज को छोड़ देते हैं गुस्से में आप angry होके उसको छोड़ देते हैं तो उसको हम बोलते हैं rage quit काफी important यह word है अब देखिए यह भी एक नया word आया है maciver क्या मतलब है इसका maciver make or repair an object in an improvised or inventive way यह इन्हीं improvise करना किसी situation कोई चीज है उसको on the spot बना देना create कर देना invent कर देना ठीक है make or repair an object in an improvised or inventive way making use of whatever items are at hand मतलब सबोज कोई भी चीज आपको बनाना है सबोज एक poem लिखना है आपको एक गाना लिखना है पहने से तैयार नहीं है उसको आप on the spot तैयार करते हैं that is improvise और maciver यह एक नया word है बिजीजस हम लगाते हैं emphasis के लिए used to express surprise or for emphasis I had a nightmare that I saw taught naked and it is scared the Jesus out of me is scared the biggest out of me मतलब बहुत जदा उसने इसको इसकेर कर दिया तो यह इसका मतलब है ठीक है आगे के कुछ words एफिसी ओ नाडो यह भी एक अच्छा word है किसी भी एक फील्ड का ठीक है किसी भी एक डोमेन का कौनी सर या expert या authority या specialist एक ऐसा वेक्ती जिसका उसमें बहुत जदा इंट्रेस्ट है बहुत जदा knowledge है और वो enthusiastic है उस उस चीश के बारे में crossword एफिसी ओनाडो बोल सकते हैं football एफिसी ओनाडो बोल सकते हैं cricket एफिसी ओनाडो बोल सकते हैं एफिसी ओनाडो बोल सकते हैं तो बहुत ही important यह word है और यहां पर मैं एक word आपको और बता रहा हूं यह भी काफी बार एक्जाम में पूछा गया सेवन्ट ठीक है तो यह भी इसका equivalent वर्ड है सेवन्ट और highly useful यह word है कॉनी सर भी कॉनी सर की spelling बहुत important है c-o-n-o-i-s-e-u-r कॉनी सर चले इन वर्ड को देखते हैं देखे रेंडो क्या होता है बट हर्ड का मतलब बताता हूं आपको वट इस रेंडो रेंडो केन बी क्रीपी दवर्ड डिस्क्राइब एन और और सस्पीसियस पर नॉर्मली anti-social elements के लिए भी इसको हम यूज करते हैं रेंडो अरेंडो ओफन इंगेजिस इन शोशली इन एप्रोप्रियेट बहेवियर सो ट्राइटू कीप यूर डिस्टेंस फॉम रेंडो सेट ओन आर फेबरिट बैंच इन दा पार्क एंड येल्ड एट एब्रीवन हू कर रहे थे वहां से लोग बुजर रहे थे तो रेंडो का मतलब होता है जब आप बहुत बड़े जब आप ज़्यादा किसी चीज का बुरा मान जाते हैं उसको हम बूलते हैं बट हाथ ठीक है रेंडो एंटी शोशल एलिमेंट इंप्रोवाइस टू इंवेंट और मेक सच जे स्पीच और डिवाइस किसी और किसी चीज को ऑन दा स्पॉट बना देना इंप्रोवाइस इसी का एक वर्ड मैंने आपको बताया था मैकाईवर ठीक है तो यह सीरीज पर चला रहा हूं हाई फ्रक्वेंसी वर्ट की और सीरीज के सभी पार्ट आप देखिए डेफि सच का मतलब सराउंडेड थीक है नॉर्मली प्रोबलम से घिरह होनँअ डिफीकल से गिरह होना त्र स्को हम बोलते हैं विएक वर्ड है ये इसके equivalent word है तो beset by difficulties problem से घिरा होना ठीक है बिगेट का मतलब होता है produce जैसे हम बोलते है money bagates money पैसे से पैसा बनता है ठीक है तो produce करना किसी चीज़ को generate करना और इसके लिए दो वर्ड बहुत important है एक sire sire और एक होता है in gender in gender का मतलब है produce sire का मतलब है produce spawn भी एक important word है spawn produce करना generate produce करना in gender produce करना sire produce करना बिगेट ये है beset और ये है behold behold का मतलब होता है किसी चीज़ को निहार ना positive sense में इस word का use होता है stir का मतलब होता है घूर ना किसी चीज़ को इस टेर एक negative word है behold positive word है ठीक है beset beget and behold what is ergonomics ergonomics क्या होता है scientific study of people and their working conditions ergonomics में हम एक organization में लोगों की working condition की study करते हैं यदि working condition अच्छी है तो effectiveness ज्यादा आएगी ठीक है वहाँ पर चेयर जो है वो comfortable है table comfortable है AC rooms है तो ergonomics में हो working conditions की study करते हैं कि यह यह भी एक highly important word है as person casting as person on you किसी को नीचा देखाना किसी की बुराई या निंदा करना as persons इसके लिए काफी सारे words मैंने यहां पर लिखे हैं और इसमें से कुछ words बहुत ही ज़्यादा important है देकि पहले इसका meaning और detail में बता जयता हूं an attack on the reputation or integrity of someone or something I do not think anyone is casting aspirations as persons on you highly important word है कास्तिंग express representative हम बूलते हैं this ठीक है slender भी एक वर्ड है S L A N D E R slender का मतलब भी है नीचा दिखाना और lambasting किसी को इसी को लटालना डट इस lambasting तो हाइली यूसफुल यह वर्ट से ठीक है कुछ वर्ट हम और देखते हैं देखें एक्सपेंसिब में दो वर्ड होते हैं एक होता है EXPANSIV जिसका आरत होता है costly महंगा और EXPANSIV इसका मतलब क्या है expensive इसका मतलब होता है talkative frank and communicative talkative के लिए हम gerulous वर्ड भी इस्तिमाल करते हैं ठीक है gerulous और locatious इसको लिए एक वर्ड है locatious reticent उसका उल्टा है reticent card होता है reserve तो यह दो words important है इसके लावा creepy एक word है क्या मतलब है creepy का causing an unpleasant feeling of fear and unease suppose आप किसी strange मकान में जाते हैं या जंगल में जाते हैं किसी घर में आप गुशते हैं तो वहाँ पर जो feeling होगी आपको आप uneasy भी feel करेंगे और आपको डर भी लगेगा that is creepy ठीक है the creepy feeling one often gets in a strange house यह मतलब है what is snackable snackable जो जिसको consume करना आसान है जिसको share करना आसान है ठीक है तो इसने के बिल हम उसको बोलते है इसी फोर रीड़स to consume and share इसकांस इसका क्या मतलब है इसकांस एक एड़वर्ब है और इसका मतलब होता है doubtful या suspicious doubtful या suspicious या dubious ठीक है the reformers looked is cance at the mystical tradition looked is cance एड़वर्ब है यह देखिए वर्ब के बाद आया है यहां पर और इसको askance नहीं पढ़ते सकांस पढ़ते हैं देखिए looked looked is cance मतलब looked suspicious cynical एक ऐसा व्यक्ति होता है जो हर किसी पर doubt करता है that is cynical लेकिन suspicious कुछ particular situations में use होता है they looked is cance at our scoffee clothes is coffee मतलब मैसी सकांस का मतलब होता है doubtful प्लैटी ट्यूट्स यह प्लैंटी ट्यूट्स से अलग है प्लैटी ट्यूट्स का मतलब होता है कोई भी ऐसी कहा बत कोई भी ऐसी बात जिसको बार बार हजारों बार कहा गया है और अब वो अपना इंट्रेस्ट हो चुकी है तो इसको हम बोलते हैं प्लैटी ट्यूट शी बिगेन अटरिंग लिवरल प्लैटी ट्यूट शी बिगेन अटरिंग लिवरल प्लैटी ट्यूट इसको हम क्लीशे भी बोलते हैं इसको हम truism भी बोलते हैं, इसको हम commonplace भी बोलते हैं, इसको हम hackneed भी बोलते हैं, banal भी इसको हम बोलते हैं, banal, ठीक है, try it, ये words आप बरबर revise करेंगे, याद हो जाएंगे आपको ये, old chestnut, ठीक है, banal, banal मतलब घिसा पिटा, बारबर बोला गया, इसको हम cliche भी बोलते हैं, cliche, cliche, banal का मतलब भी common होता है, ठीक है, highly useful ये words है, platitudes, इसको हम बोलते हैं, maneuver का क्या मतलब, जैसे आप गाली चलाते हैं, या बाइक चलाते हैं, तो कितना उसको skillfully या carefully उसको move कराते हैं, ठीक है, जैसे सरकस में जो, जो person होते हैं, वो जो लोग वहां पर दिखाते हैं, अपना show, उनके लिए उनको वो अलग लग तरीके से maneuver करते हैं, अपनी body को और games को, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, move skillfully और carefully, the lorry was unable to maneuver comfortably in the narrow state, ठीक है, तो ये इसका मतलब है, maneuver का, maneuver, इसको steer भी बोलते हैं, drive भी बोलते हैं, carefully guide और manipulate, किसी को carefully guide करना या manipulate करना, someone or something in order to achieve an end, कोई goal achieve करने के लिए किसी व्यक्ति को manipulate करना, चालवाजी करना उसके साथ, ठीक है, उसको भी हम maneuver बोलते हैं, काफी अच्छा यह word है, conspire, इसका एक meaning हो सकता है, pull strings, disinvestment क्या होता है, देखें, investment में कोई authority पैसा लगाती है, disinvestment में उस पैसे को वापिस ले लेती है, यानि उसकी जो assets होती है, उसको बेच देती है, इसको हम disinvestment बोलते हैं, इसको divest teacher भी हम बोलते हैं, divest teacher, और इसी से मिलता है एक word है, divest या divest भी हम उसको बोलते हैं, divest या divest का मतलब होता है deprive, किसी व्यक्ति को किसी चीज़ से वंचित कर देना, ठीक है, तो यह series में चला रहा हूँ, सारे words की, high frequency words इसमें में ले रहा हूँ, और आगे के words जो हैं, वो आगे के video class में मैं cover करूँगा, क्योंकि काफी words में already discuss कर चुका हूँ, और unacademy पर भी मैं बढ़ाता हूँ, तो unacademy पर यह आप मेरी live classes join करना चाहते हैं, तो इसका link भी आपको नीचे description box में मिल जाएगा, तो वहाँ से unacademy पर भी मेरी classes join कर सकते हैं, और youtube पर तो आप देखी सकते हैं, तो अभी मैं इस class को wind up कर रहा हूँ, और next words जो है highly important words हैं, वो next video class में आप देख पाएंगे, तो इस video class में इतना ही, अब मैं आप से मिलूंगा next video class में, thank you.